क्या सर्वांग सम आकृतियाँ समरूप भी होती हैं? आइए समरूपता और सर्वांग सम में संबंध को समझते हैं। दो चतुर्भुज है ई एफ जी एच व डब्ल्यू एक्स वाई जेड सर्वांग सम है, अर्थात ई एफ जी एच सर्वांग सम का चिन्ह होता है इस प्रकार से, ये बराबर ऊपर में समरूप का चिन्ह, इसको बोलते हैं सर्वांग सम का चिन्ह, ठीक है। तो ई एफ जी एच सर्वांग सम है डब्ल्यू एक्स वाई जेड के, इसलिए इसकी संगत, इनकी संगत आसन्न भुजाओं का माप व संगत कोण बराबर होगा। आसन्न कोण भुजाओं का माप मतलब कि ये भुजा, इसकी ये भुजा, संगत भुजा की माप क्या होगी, बराबर होगी। ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा एक दूसरे के बराबर होगी, बराबर होगी। और ये जो कोण है वो सभी कोण आपस में संगत कोण बराबर होंगे। अतः ई एफ बराबर होगा डब्ल्यू एक्स के, एफ जी बराबर होगा, एफ जी बराबर होगा वाई एक्स के, डब्ल्यू एक्स डब्ल्यू जेड बराबर होगा, जेड डब्ल्यू बराबर होगा एच ई एच ई के, और एच जी बराबर होगा या फिर जी एच बराबर होगा वाई जेड के होगा। और इनकी संगत भुजाएं बराबर होंगी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ई एफ बटे डब्ल्यू एक्स बराबर एक होगा। ई एफ बराबर डब्ल्यू एक्स हो सकता है, डब्ल्यू एक्स को इस तरफ ले आए तो इधर क्या बचेगा, वन। उसी प्रकार से एफ जी के बटे में एक्स वाई आ गया तो क्या बराबर क्या आ जाएगा, वन। उसी प्रकार से जी एच के बटे में वाई जेड आ गया तो बराबर क्या बचेगा, वन। उसी प्रकार से एच ई के बटे में जेड डब्ल्यू आ गया तो बराबर में क्या बचेगा, वन। मतलब कि इनके अनुपात भी आपस में बराबर होते हैं। अतः इनके अनुपात क्या मिले, सबके इक्वल मिले, one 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 one, इनके अनुपात भी इक्वल मिले। अतः जो सर्वांग सर्वांग सम चिन्ह क्या होता है, आकृति होती है, सर्वांग सम जो भी आकृति होती है उसकी वो क्या होती है, समरूप भी होती है। समरूप का क्या कंडीशन होता है कि दोनों आकृतियों के संगत भुजा का अनुपात सेम आता है, सभी में सभी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर आता है। तो यहाँ पे संगत भुजाओं का अनुपात कितना आया, सब में बराबर आया है वन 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 वन। अतः ई एफ बटे डब्ल्यू एच बराबर है ई जी बटे वाई एक्स बराबर है जी एच बटे वाई जेड बराबर है एच एफ बटे जेड डब्ल्यू है। सब का क्या आया है, वन आया है। स्पष्टता दोनों चतुर्भुजों की भुजाएं समानुपातिक हैं।
दोनों चतुर्भुजों के समान भुजाएं क्या है, समानुपातिक है, इसलिए ये चतुर्भुज समरूप भी होंगे। अर्थात सर्वांग समता में समरूपता की दोनों जरूरतें पूरी होती हैं। समरूप की क्या जरूरत होती है कि उसके सभी कोण क्या हो, संगत कोण बराबर हो और संगत भुजाओं का अनुपात एक हो, है ना, समानुपातिक हो, सभी भुजाएं क्या हो, समान अनुपातिक हो। अतः सर्वांग समता में समरूपता की दोनों ज़रूरतें पूरी होती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो आकृति सर्वांग सम होती है वो समरूप भी होगी। सोचें एवं चर्चा करें, क्या सभी समरूप आकृतियां सर्वांग सम भी होती हैं? कारण सही समझाइए। समरूप आकृतियों के परिमाप में संबंध। अच्छा, क्या सभी समरूप आकृतियां सर्वांग सम भी होती है? नहीं, क्योंकि समरूप आकृतियां क्या होती हैं, छोटी बड़ी हो सकती हैं, है ना। तो सब समरूप आकृतियां क्या होती है, समरूप आकृतियों के <clears throat> समरूप आकृतियों में भुजाओं के अनुपात, भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। भुजाओं का अनुपात, भुजाएं नहीं, लेकिन सर्वांगसम आकृतियों में भुजाएं ही बराबर होती है, है ना। ये भुजा और ये भुजा दोनों बराबर होगी सर्वांगसम अगर होगा तो। अतः हम कह सकते हैं कि जरूरी नहीं है कि समरूप है तो वो सर्वांगसम हो, लेकिन सर्वांगसम है तो वो समरूप हो सकती है, ठीक है। समरूप आकृतियों के परिमाप में संबंध। यदि दो आकृतियां समरूप हों तो क्या हम उन आकृतियों के परिमाप के में संबंध बता सकते हैं? माना हमें दो सम, समरूप बहुभुज दिए हुए हैं जिनके स्केल गुणक है एम है, जिसके स्केल गुणक क्या है, एम है। समरूपता की कसौटियों के अनुसार समरूपता क्या होती है, जब समरूप रहता है तो संगत भुजा क्या होती है, का अनुपात बराबर होता है ना। तो ए बी बटे पी क्यू अनुपात हो गया, बी सी बटे क्यू आर, डी सी बटे एफ सी डी बटे आर एस और डी ए बटे पी एस, है ना, एस पी बराबर है। सभी का स्केल गुणक क्या होता है, स्केल फैक्टर सबका बराबर होता है, संगत भुजाएं समानुपातिक है। समीकरण एक, तो बराबर में एम है तो ए बी बटे पी क्यू बराबर एम, या फिर लिखा जा सकता है ए बी बराबर एम गुणित पी क्यू, है ना। उसी प्रकार से सभी समी सभी अनुपातों के लिए एम गुणित एम गुणित एम गुणित आएगा और डी ए बराबर एम गुणित एस पी। ये हो गया समीकरण पाँच। आइए इनके परिमाप पता करते हैं। परिमाप क्या होता है, भुजाओं का योग A B plus B C plus C D plus D A, है ना। ये हो गया समीकरण एक पहले पहले बहुभुज ए बी सी डी के लिए, है ना, तथा बहुभुज पी क्यू आर एस के लिए P Q plus Q R plus R S plus S P, ये हो गया समीकरण सात। समीकरण सात और छः से, छः और सात से बहुभुज ए बी सी डी का परिमाप बराबर A B plus B C plus C D plus C D C D A और बहुभुज पी क्यू आर एस का परिमाप P Q plus Q R plus R S plus S P, ये हो गया। समीकरण एक दो तीन चार से, चार व पाँच से ए बी के जगह में हम लिख सकते हैं A B is equal to है M P Q, B C बराबर है M Q R, C D बराबर है एम आर एस और डी ए बराबर है एम एस पी। ठीक है, ठीक है। तो ए बी, ए बी के जगह में लिखा जा सकता है एम पी क्यू, सभी से एम को कॉमन ले लिया। ठीक है, तो क्या आया P Q plus Q R plus R S plus S P, सभी से एम को हम कॉमन ले लिए और अपॉन में P Q plus R Q R plus R S plus S P है ही है, तो ये पूरा एक दूसरे से क्या हो गया, कट गया ऊपर नीचे, है ना। बचा क्या, एम। एम क्या है यहाँ पे, स्केल फैक्टर है ना, ये दोनों एक दूसरे से कट गया तो बचा क्या, is equal to M. M यहाँ पे क्या है, स्केल फैक्टर है ना। तो बहुभुज ए बी सी डी का परिमाप बटे बहुभुज पी क्यू आर एस का परिमाप बराबर है एम, बराबर एम आया, जो एम क्या है, ए बी बटे पी क्यू बराबर बी सी बटे क्यू आर। एम क्या है, स्केल फैक्टर है, है ना। स्केल फैक्टर क्या होता है, सभी भुजाओं के लिए के सम, संगत भुजाओं का अनुपात के बराबर होता है, है ना। समीकरण एक में हमने देखा है, समीकरण एक में यह समीकरण एक एम के बराबर में ये सभी भुजाओं का अनुपात है दोनों त्रिभुज दोनों बहुभुजों के लिए, है ना। तो अतः हम कह सकते हैं अर्थात किन्हीं दो समरूप बहुभुजों के परिमाप का अनुपात, बहुभुजों के परिमाप का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के अनुपात या फिर स्केल गुणक के बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं कि बहुभुजों के परिमाप का अनुपात उसके स्केल फैक्टर के बराबर होता है। उदाहरण तीन, दी गई आकृति में यदि चतुर्भुज ए बी सी डी समरूप है चतुर्भुज पी क्यू आर एस के, एक और चतुर्भुज दिया हुआ है यहाँ पे पी क्यू आर एस के, बोल रहा है कि ये दोनों आपस में क्या है, समरूप है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है स्केल गुणक क्या होगा, स्केल फैक्टर बताइए। चतुर्भुज ए बी सी डी का चतुर्भुज पी क्यू आर एस के, ए बी सी डी का पी क्यू आर एस से।
स्केल गुणक। चतुर्भुज ए बी सी डी का चतुर्भुज पी क्यू आर एस से, ठीक है। स्केल गुणक, स्केल फैक्टर हमें निकालना है। तो किसी भी एक भुजा, संगत भुजा का अनुपात हम देख लेंगे जो नोन है, है ना, जो दिया हुआ है, उससे हमें स्केल गुणक मिल जाएगा। तो ए बी सी डी ये वाला है ना, एक भुजा ले लेते हैं डी सी, एक भुजा ले लेते हैं डी सी, इसके संग, संगत में भुजा है एस आर, बराबर स्केल फैक्टर मिल जाएगा। तो डी सी का मान क्या है ट्वेंटी, एस आर का मान है thirty is equal to S F, है ना। क्या मिल गया टू अपॉन थ्री, स्केल गुणक क्या मिला टू अपॉन थ्री। संगत भुजाओं का अनुपात C D upon S R, C D का मान है ट्वेंटी, एस आर का मान है thirty, two upon three scale गुणक। दूसरा क्वेश्चन है एक्स वाई जेड का मान ज्ञात कीजिए। चूंकि दिए गए दोनों चतुर्भुज समरूप है, दोनों चतुर्भुज क्या है समरूप है, अतः उनकी संगत भुजाएं समानुपातिक होंगी। तो जब ये भुजा समानुपातिक थी C D upon R S बराबर क्या मिला हमें, <clears throat> सभी भुजाएं समानुपातिक होगी तो C D upon R S बराबर होगा A B, A B upon Q P Q के, A B upon P Q के। इस भुजा के लिए एक्स का अगर मान चाहिए तो ए बी की जगह में है, इस वाले चतुर्भुज में, पहले वाले चतुर्भुज ए बी सी डी में ए बी का मान क्या है एक्स है और इसी के संगत पी क्यू है, उसका मान दिया हुआ है इक्कीस, तो ए बी बटे पी क्यू लिखा जा सकता है। अब हमें C D upon R S का मान पता है टू अपॉन थ्री, यहाँ पर से स्केल गुणक आया था, एक्स अपॉन ट्वेंटी वन, तीसरा गुणा करने पे twenty one into two is equal to X into three, three X हो जाएगा, है ना। यह लिखा जा सकता है X is equal to twenty one into two upon three, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, सात दूनी चौदह, एक्स इज इक्वल टू कितना आया फोर्टीन आया, ये रहा। उसी प्रकार से वाई किसका संगत भुजा है आर क्यू, आर क्यू किसका संगत है सी बी, बी का, है ना। तो क्या लिखा जा सकता है आर क्यू बटे सी बी बराबर हमें सी डी बटे आर एस का मान पता है, है ना। तो आर क्यू का मान है वाई। एक सेकेंड, इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है, अगर हम ए बी सी डी को अंश में ले रहे हैं और पी क्यू आर एस चतुर्भुज को हर में ले रहे हैं तो सभी में हमें इस ए बी सी डी के भुजाओं का अनुपात को अंश में लेना पड़ेगा और R S P Q R S के भुजाओं का अनुपात को हर में, ठीक है। तो वाई निकालना है तो सी बी बटे क्या होगा, सी बी बटे आर क्यू, इसको अंश में ले रहे हैं, इसको हर में, ये अंश में है, ये हर में, ठीक है। तो सी बी बटे आर क्यू बराबर सी डी, ये वाला मान पता है हमें अपॉन एस आर, या फिर स्केल गुणक लिख सकते हैं, स्केल फैक्टर जो भी आया है टू अपॉन थ्री। तो सी बी का मान दिया हुआ है एट, आर क्यू का मान हमें निकालना है वाई, और स्केल फैक्टर है टू अपॉन थ्री। थ्री गुणा करने पे eight into three is equal to two Y आया, y is equal to eight into three upon two, दो एक कम दो, दो चौका चार तिया बारह, वाई इज इक्वल टू कितना आया ट्वेल्व, ये ठीक है। इसी प्रकार से जेड निकल जाएगा। जेड का संगत भुजा कौन सा है, एस पी का संगत भुजा है डी ए, तो D A upon S P is equal to scale factor लिख सकते हैं, या फिर लिख सकते हैं C D upon R S, है ना। तो डी ए ये दोनों इस, इस सेम है, C D upon R S scale factor same है। डी ए का मान है टेन, एस पी का मान है Z is equal to scale factor है टू अपॉन थ्री। तिरिया गुणा करने पे ten into three upon two is equal to Z, ये इधर आ गया, जेड ऊपर चला गया, दो एक कम दो, दो पंचे दस, पाँच तिया पंद्रह, जेड इज इक्वल टू आ गया फिफ्टीन। इसी प्रकार से एक्स वाई जेड का हम मान निकाल सकते हैं, जेड इज इक्वल टू फिफ्टीन। तीसरा प्रश्न इसी में दिया हुआ है, चतुर्भुज ए बी सी डी का परिमाप कितना होगा, ये वाले चतुर्भुज का परिमाप कितना होगा। तो चतुर्भुज ए बी सी डी का परिमाप, परिमाप क्या होता है, सभी भुजाओं का योग, परिमाप सभी भुजाओं का योग A B plus B C plus C B plus D C, है ना। तो ए बी का मान क्या है एक्स, बी सी का मान है एट, सी बी का मान है सी से A B, B C, C और डी, है ना, सी और डी, सी डी का मान है ट्वेंटी, एक्स का मान कितना निकला है हमारा फोर्टीन आया क्या, हाँ फोर्टीन है, तो एक्स नहीं लिख के फोर्टीन लिख सकते हैं। और लास्ट में डी सी का मान है ट्वेंटी, एक मिनट, डी सी का मान ट्वेंटी और डी ए का मान लास्ट में है, डी ए का मान है टेन। सबको जोड़ने पे क्या मिलेगा थर्टी, थर्टी एट में फोर्टीन प्लस करने आठ नौ दस ग्यारह बारह के दो हासिल में एक तीन दो पाँच, फिफ्टी टू। कितना मिला परिमाप Fifty two A B C D का परिमाप, यहाँ पे कुछ नहीं दिया है तो फिफ्टी टू इकाई लिखा जा सकता है, इकाई। आंसर ए बी सी डी का परिमाप। चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है इसी में, दोनों चतुर्भुजों के परिमापों का अनुपात क्या होगा। जब हम पता है कि संगत चतुर्भुज हैं, कोई भी बहुभुज जो संगत होते हैं उनके <clears throat> भुजा उनके भुज भुजाओं के उनका परिमाप का अनुपात क्या होता है, स्केल गुणक के बराबर होता है। तो चतुर्भुज ए बी सी डी का परिमाप बटे चतुर्भुज A B P Q R S का परिमाप, दोनों का अनुपात क्या होगा, बराबर एक दो बटे तीन, जो कि क्या है, स्केल गुणक के बराबर है। ठीक है, नेक्स्ट में है प्रश्नावली तीन। प्रश्नावली तीन का पहला प्रश्न, इस प्रश्नावली को नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे।